जहें दोस्तों मेरा ना मैं अतूल और स्वागत है आपका अपनी यूटिब चनल अतुल टिक बजार में दोस्तों रियल्मी 8 और रियल्मी 9 का मैंने फुल रीडियो यूडियो बना दिया है दोस्तों हम कैमरा टेस्ट जो है फुली तरीके से कवर नहीं कर पाते हैं इस वीडियो में हम यहां पर फुल कैमरा रिव्यू करने वाले हैं इंदेफ्ट कैमरा रिव्यू यहां पर वने वाला है इसे रियल्मी 9 4 के साथ छोटी मोटी कॉंटरवर्सी भी क्रेट हुई थी क्योंकि इसमें sd680 प्रोसेसर और sd680 प्रोसेसर जो है वो सपोर्ट नहीं करता है 108 मेगापिक्सल कैमरा को तो भी रियल्मी ने इसे कैसे यहां पर प्रोइड किया है कॉलकॉम के साथ मिलके कैसे इसे बनाया यहां पर यह सब बाते आपको सोचल मेडिया में सुनने मिली होगी तो फिला इस वीडियो में यहां पर किलेर कर दूँगा कि यह जो कैमरा है किस सरह की फोटो इसे तो दोस्तो आप चैनल पर लिएज़ की प्रेस को लिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अप्रोट करूट कर महीं नोटिविकेशन आप तक पहुंच जाए चलिए आपड़ापट से स्टार्ट करते हैं दोस्तों Realme 9 4G में आपको ट्रिपल रेल कैमरा सेट अप मिलता है जो प्राइमेरी रेंस है 108 मेगापिक्सल सेमसंग आइसे सोल हम6 है 8 मेगापिक्सल मेगापिक्सल मीरुत में यहां पर आप दिक सकते हो कैमरा का जोस्टेम्स सेंसर देंस आपको बता देता हम यहां पर आप जाने से पहले आपको बता दू कि Realme 9 4G में आपको 108 MP का कैमरा मिलता है पीछे की तरफ आप कैमरा देख सकते हो कैमरा की डिजाइन भी चेंज है Realme 8 से 108 MP का कैमरा है SD680 प्रोसेसर के साथ में जो कि पिक्सन बाइनिंग को सपोर्ट करता है साथ ही में Realme 8 में आपको 64 MP का कैमरा मिलता है आपको पहले ही पता होगा More के option में आप देख सकते हो जो option Realme 8 में दिये हैं वो Realme 9 4G में नहीं मिलता है जैसे की Steree Mode और Dual View वीडियो वाला जो support है वो यहाँ पे नहीं दिया गया है में भी हो सकता है Realme 9 में O2 Update के तुरु यह feature आए अभी नहीं मिलता है Ported Mode में जो filters हैं वो भी यहाँ पे एक filter Realme 9 4G में आपको नहीं मिलता है जो की AI Color Ported वाला filter है वैसे यहाँ पे दो filter प्रवाइड किया है काफी अच्छी बात है Realme 8 सीरीज में आपको यह filter देखने को मिलते है रेर केमरे में आपको filters मिल जाते है अकि रेर फोटो के लिए दोनों ही Mobile में सेम ही option आपको मिलते है HDR AI Color वाला option जो है वो मिल जाता है वीडियो का option हगर हम tap करते है तो यहाँ पे Ultra Steady Mode वाला जो option है वो Realme 8 में आपको मिलता है Realme 8 के बारे में बात करें तो Realme 8 में 1080p 60fps पे आप वीडियो record कर सकते हो लेकिन Realme 9 में यह option आपको नहीं मिलता है तो यह Realme 9 जो है उसमें आपको 60fps वाला कोई भी option नहीं मिलता है जबकि Realme 8 में 720p 1080p में आप 30fps 60fps पे वीडियो recording कर सकते हो जो की काफी अच्छी बात है Old device में यह system यह feature जो है आपको मिलता है Realme 9 4G जो है वो नई device है तो हो सकता है यह करके OD update के थूँ यह feature इंक्लूट किये जाए Front video graphic लिए दोनों में ही आपको Max to Max 1080p वाला option मिल जाता है यह एक अच्छी बात है Realme 9 4G में street mode वाला option मिलता है जो कि एक नया feature है अभी नय mobile जितने भी आ रहे है उसमें आपको street mode वाला option मिलता है quick photography के लिए Realme 8 पे यह feature आपको नहीं मिलता है night को option दोनों में ही मिलता है front and rare camera के लिए दोनों ही mobile में हमने same photo लिए है और यहां पर detailing में जाके मैं आपको बता देता हूं तो आप देख सकते हो realme 9 4G left side में और right side में realme 8 है तो यहां पर realme 9 में 31.5 MB और realme 8 में 64 MP समय की जटो 14 MB की photo लगभग यहां पर आ रही है second picture में realme 9 जो है 24.6 MB और realme 8 approximately 21 MB की photo देता है third picture भी यहां पर मैंने collect की है तो इसकी भी detail यहां पर आप दिखा दू 21.7 MB realme 9 और 18.4 MB जो है realme 8 से मिलती है तो यहां पर detailing काफी ज़्यादा मिलती है 108 MP का camera का यह proof है detailing आपको ज़्यादा मिलती है pixel wiring तो दोनों में ही है पर यहां पर realme 9 जो है इसमें 108 MP की detailing आपको ज़्यादा मिलती है चलिए कुछ photo samples देखते है यह photo दोनों ही mobile के front camera से 16 MP से ले गई है अगर आप overall देखो तो face की detailing और background की detailing इसमें realme 8 की जो picture है ज़्यादा sharp नजर आ रही है यह दोनों ही photo portrait mode पर लेगे है realme 8 में आप देख सकते है थोड़ा सा redist face दिखता है लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा whitist face दिखता है realme 9 में और overall जो edge detection है दोनों ही mobile में same to same ही है यह photo दोनों ही mobile के rare camera से लेगे है 108 megapixel और 64 megapixel तो भी यहाँ पर realme 9 जो है आप देख सकते हो कलर काफी अच्छे से गेदर किया हुआ है और detailing भी यहाँ पर अच्छी मिलती है realme 8 में थोड़ा सा यहाँ पर darkness नजर आ रही है यह photo ported mode पर लेगे है यह edge direction काफी अच्छा है पट यहाँ पर अगर realme 8 को आप देखोगे तो color काफी dark नजर आ रहे हैं पर realme 9 4G device में आपको जो background है थोड़ा सा light नजर आ रहा होगा इसके लोगा ported filter के बारे में आपको बताया था कि realme 9 में दो ही मिलते हैं जबकि realme 8 में तीन ported filter मिलते है डायनमिक बुके AI color ported बुके fair ported तो यहाँ पर जो AI color ported है जो black and white वाला वो realme 9 4G में available नहीं है में भी OTA update के थुरू मिल जाएं पर इन दोनों ही mobile की ported filter की जो quality है आप यहाँ पर देख सकते हो किलरी यहाँ पर जो है तो उनों ही mobile अच्छी photos ले लेते हैं अच्छे लिए दोस्तों फड़ाबर से कुछ photos and video sample यहाँ पर देख लेते हैं पोट्रेट मोट में यह photo लिए गई है वैसे दोनों ही mobile में मैंने AI enhance जो है on किया हुआ है पर realme 8 की photo जो है आपको काफी डार्क और काफी नेचरल नजर आ रही हो कि realme 9 में थोड़ा से यहाँ पर वाइट वास आपको नजर आ रहोगा और even अगर हम ported mode लेते हैं तो realme 8 में इनके मामले में दोनों ही mobile अच्छी photo ले लेते हैं इस वाली photo में भी आप clearly वही चीज़ देखोगे जो कि आपने पहरे photo में देखे ported और normal में वही light जादा आपको देखता है realme 9 4G में और realme 8 में काफी dark तो detailing realme 8 में आपको अच्छे मिलती है अब दोस्तों यह जो दोनों photo लेगी यह max to max megapixel वाली mode पर लेगी है realme 8 मे 64 and realme 9 में 108 megapixel camera के साथ में और यहां पर जो realme 8 का साइज है वह 18 MB का है realme 9 का 21 MB का साइज आता है जो कि zoom करने पर realme 8 से ज़्यादा detailing देते हैं अब यह जो image यह भी 108 और 64 megapixel camera से लिए realme 9 का साइज 25 MB के around आता है और realme 8 का साइज 20 MB के around और यहां पर दोनों ही images में आप quality चेक कर सकते हो जो realme 9 थोड़ा bright रहता है और realme 8 जो है थोड़ा से यहां पर dark दिखता है तो overall दुस्तों जो फोटो है तो नहीं में में अपनी quality की आ जाती है और AI enhance जो आप on करते हो तो दोनों में ही फोटो के colors अलग अलग मिलते हैं जो दोनों ही colors जो है अच्छे गेदर हो जाते हैं और जहां पर जो 108 MP का camera detailing के साथ आपको मिलता है फिक सेंबेरिंग पर work करता है और जो photo की detail है वो भी आपको काफी अच्छी मिलती है कि अच्छी मिलती है कि अच्छी मिलती है अच्छी मिलती है वो खड़िया करते हैं झाल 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 झाल